हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त डीके गुपता मैं आप सभी का एक्सल लीडर की इस नई वीडियो सीरीज में सवगत करता हूं इस वीडियो सीरीज का नाम है एक्सल फार्मूला इस सीरीज के हर वीडियो में हम किसी पर्टिकुलर फार्मूला के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे जैसे उसका नाम उस फार्मूले का गुरुप कौन सा है और MS Office के किस वर्जन से ये एवेलेबल है उसका description, उसका use, उसका syntax क्या होता है उसको use करने के लिए कितने और क्या-क्या arguments की जरुरत होती है और जो सबसे महत्मन बात है वो है practice examples के द्वारा उस formula को use करना और उस formula को उसकी functionality और utility को अच्छे से समझना दोस्तों हमारा formula of the day है LCM LCM तो अपने discussion शुरू करता है LCM के लिए हमारा name of the formula है LCM, Maths Group का part है MS Office के ये सभी वर्जन में available है description ये use की बात करें, it returns the least common multiple, it returns या compute the least common multiple syntax of formula का जहां तक बात है, इसका syntax is equal to LCM, number one, number two, number three and number means 256 तक हम लोग इस तरीके से number लिख सकते हैं या range को select कर सकते हैं equal to LCM और detail में समझने है LCM, returns the least common multiples, number one, number two, one to 255, number तक हम इस तरीके से range या numbers select कर सकते हैं number one, number two, एक number compulsory argument है, बागी के सब उसके optional है, means इस तरीके सम नंबर बढ़ाते चले जाएंगे, तो ये least common multiple calculate करके return कर देता है, कुछ practice example के थो हम लोग इसको और detail में समझने की कोशिस करते हैं, how it works, direct input method के थो हम लोग apply कर रहे है, equal to LCM और यहाँ पर 150, 154, 2 और 8, इस तरीके से मैंने लिया और इनको parenthesis को close करते हुए, LCM calculate, तो इसने अपने अप calculate करके हमें return कर दिया, करके the LCM of these four numbers is 46,200, 46,200, हम इसी को LCM को cell references के through भी यूज कर सकते हैं, equal to LCM, suppose यह और यह दो numbers को हमने select किया, इन दो numbers का LCM is 2, अब मैं freeze कर रहा हूँ, D8 को, और formula को copy करता जाता हूँ, cell references हर एक में use कर रहे हैं, means अब हम इन तीन numbers का LCM calculate कर रहे हैं, तो इनका multiple कितना आएगा, LCM, least common multiple, 4, next, 8, next, means जैसे जैसे हम लोग number बढ़ाते जा रहे हैं, अब हम जो LCM calculate कर रहे हैं, वो यहां से लेकर कि यहां तक के numbers का LCM calculate कर रहे हैं, तो उसका LCM आया 120, तो इस तरीके से यह change होता चला जाएगा, कि अगर हमें कभी भी LCM calculate करना है, तो हम इस तरीके से काम चला सकते हैं, ठीकित, आप जो यह 1000 हैं, तो हम लोगों ने LCM calculate किया from here to here, तो यह आया 3000, तो LCM किस काम के लिए यह होता है, least common multiple calculate करने के लिए, least common multiple, तो यह था हमारा formula of the day, LCM, आज के वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी, और जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद.